गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज अपन Nicol Prism के बारे में बात करेंगे। तो Nicol Prism के बारे में बात करने से पहले अपन प्रिंसिपल सेक्शन ऑफ क्रिस्टल के बारे में बात करते हैं। <clears throat> वह तल जो प्रकाशिक अक्ष को अंतर्विष्ट करता है, क्रिस्टल के आमने सामने के फलकों के लंब होता है, क्रिस्टल का मुख्य अक्ष कहलाता है। क्योंकि क्रिस्टल के छह फलक होते हैं, अतः प्रत्येक बिंदु के लिए तीन मुख्य काट होते हैं। मुख्य काट सदैव कैल्साइट क्रिस्टल के पृष्ठ को ऐसे चतुर्भुज में काटता है जिसके कोण 109 डिग्री तथा 71 डिग्री होते हैं। हम प्रिंसिपल सेक्शन की बात करें, सॉरी प्रिंसिपल प्लेन की, मुख्य तल। क्रिस्टल में प्रकाशिक अक्ष तथा साधारण किरण में से होकर खींचा गया तल साधारण किरण तथा मुख्य तल कहलाता है। साधारण किरण का मुख्य तल कहलाता है। इस प्रकार क्रिस्टल में प्रकाशीय अक्ष तथा साधारण किरण में से होकर खींचा गया तल असाधारण किरण का मुख्य तल कहलाता है। सामान्यतः दोनों तल संपात नहीं होते, केवल उस विशेष अवस्था में जब आपन तल क्रिस्टल का एक मुख्य अक्ष काट होता है तो क्रिस्टल का मुख्य मुख्य अक्ष काट एवं साधारण तथा असाधारण किरणों के मुख्य तल संपात होते हैं। अब अपन बात करते हैं Nicol Prism की। Nicol Prism रेखा ध्रुवित प्रकाश के उत्पादन तथा उसके विश्लेषण के उपयोग में लाया जाता है। इसका आविष्कार 1828 में विलियम निकोल ने किया था। ठीक है, जब कोई प्रकाश पुंज कैल्साइट क्रिस्टल में से प्रगत होता है तो वह दो भागों में विभाजित हो जाता है। यह मैंने पिछले वीडियो में बताया था। साधारण किरण जिसके कंपन क्रिस्टल के मुख्य काट के अभिलंब होते हैं और असाधारण किरण जिसके कंपन मुख्य काट के समानांतर होते हैं। Nicol Prism की संरचना इस प्रकार की जाती है कि वह दोनों किरणों में से एक का पूर्ण आंतरिक परावर्तन <clears throat> द्वारा विलोपन करता है।
ठीक है? प्रायः यह देखा जाता है कि साधारण किरण विलुप्त होती है और केवल असाधारण किरण Nicol Prism से परागत होती है। ऐसा क्रिस्टल इस तरह का डायग्राम है, इस तरह का एक क्रिस्टल लेते हैं। ऐसा क्रिस्टल लिया जाता है जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से तिगनी होती है। मान लो A dash B C D E F G dash H, ये इस तरह का जो है एक ऐसा क्रिस्टल है जिसके ए डैश तथा जी डैश मोटे कोने हैं और A dash C G dash E उसका एक मुख्य काट है जिसमें A dash C G dash जो एंगल है वो है 71 डिग्री का है। ए डैश सी ये रहा जी डैश इस तरह से। तो फलक ए डैश बी डी तथा E F G dash H इस प्रकार घर्षित किए जाते हैं कि कोण ए सी जी 71 डिग्री अंश के स्थान पर 68 डिग्री का हो जाता है। फिर क्रिस्टल को चित्र के अनुसार ए के सी जी सॉरी ए के जी एच काटा जाता है। दोनों के हुए पृष्ठ घर्षित करके प्रकाशतः समतल पॉलिश किए जाते हैं और तब उनको कनाडा बाल्सम द्वारा जोड़ दिया जाता है, जिसका अपवर्तनांक कैल्साइट की साधारण तथा असाधारण किरण के अपवर्तनांक के बीच में होता है, या बीच का होता है, ऐसा कह सकते हैं। साधारण किरण के लिए जो अपवर्तनांक है mu O is equal to one point six five eight, Canada balsam का अपवर्तनांक 1.55 और असाधारण किरण के लिए अपवर्तनांक है वो mu E is equal to one point four eight six होता है। क्रिस्टल का काट ए सी जी ई इसमें दिखाया गया है। ए एल जी के को कनाडा बालसम को दर्शित किया जाता है। स्पष्ट है कि कनाडा बालसम साधारण किरण के लिए विरल माध्यम की तरह काम करता है और असाधारण किरण के लिए सघन माध्यम के लिए काम करता है। इसलिए जब किरण क्रिस्टल के एक भाग से कनाडा बालसम की परत में प्रवेश करती है तो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है। जब आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा होता है तो किरण किरण पूर्ण आंतरिक परावर्तित होती है और परागत नहीं होती और असाधारण किरण पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए वह प्रिज्म से परागत होती है।
यहाँ पर यह अध्रुवित प्रकाश है, जैसे प्रकाश इसमें एंटर होता है ये दो भागों में विभक्त होती है, एक असाधारण किरण और एक ये साधारण किरण। जो साधारण किरण है वो इस कनाडा बालसम से पर, इस पर इसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और ये जो सी जी जो सरफेस है इसको ब्लैक कर देते हैं और यहाँ पर ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं। और इस Nicol Prism से खाली एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइट ही इसमें से, या असाधारण किरण इसमें से परागत हो जाती है, जिसके कंपन कागज के तल के समानांतर या कागज के तल में ही होते हैं। जिस दिशा में प्रकाश जा रहा है उसके लंबवत, लेकिन कागज के तल में होते हैं। तो इस प्रकार हमें रेखा ध्रुवित प्रकाश प्राप्त होता है। तो अगर साधारण किरण के लिए कनाडा बालसम के सापेक्ष अपवर्तनांक mu is equal to one point six five eight divided by one point five five zero, चूंकि sin theta is equal to one mu है तो वो थीटा कितना आया सिक्सटी नाइन डिग्री। यदि साधारण किरण के लिए आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक होता है तो वह पूर्ण आंतरिक परावर्तित हो जाती है और केवल असाधारण किरण Nicol Prism से निकलती है। इस स्थिति में Nicol Prism से जाने वाले अध्रुवित प्रकाश की किरण रेखा ध्रुवित होती है। यदि साधारण किरण के लिए आपतन कोण क्रांतिक कोण कम होता है तो वह परावर्तित नहीं होती और प्रिज्म से परागत होगी। इस स्थिति में साधारण तथा असाधारण दोनों किरणें प्रिज्म से परागत होती हैं। असाधारण किरण की भी एक सीमा होती है जिसके आगे वह कनाडा बालसम द्वारा परावर्तित होती है। जब असाधारण किरण प्रकाशीय अक्ष के अभिलंब चलती है तो उसका अपवर्तनांक 1.48 होगा। यदि असाधारण किरण प्रकाशीय अक्ष की दिशा में चलती है तो उसका अपवर्तनांक साधारण किरण के अपवर्तनांक के समान 1.658 होगा। इसलिए असाधारण किरण की संरचना दिशा के अनुसार <clears throat> mu ई 1.48 तथा 1.658 के मध्य होता है। अतः अवस्था विशेष में म्यू ई का मान 1.55 से अधिक हो सकता है। तब आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक होगा और असाधारण किरण भी कनाडा बालसम पर पूर्ण आंतरिक परावर्तित हो जाएगी। Nicol Prism के पार्श्व काले पेंट से रंग दिए जाते हैं जिससे वह उन साधारण किरणों का अवशोषण कर ले जो कनाडा बालसम परत पर पार्श्वों की ओर परावर्तित होती है।
अब अपन बात करते हैं Nicol Prism विश्लेषक के रूप में कैसे काम करता है। Nicol Prism का उपयोग रेखा ध्रुवित प्रकाश के उत्पादन में तथा परीक्षण में किया जा सकता है। जब दो Nicol Prism हैं, इसमें एक ये P1 है और एक दूसरा P2 है, एक दूसरे के एडजेसेंट रखे जाते हैं तो उनमें से एक ध्रुवक का कार्य करता है और दूसरा विश्लेषक का कार्य करता है। चित्र में दो समांतर Nicol की स्थिति दिखाई गई है और दोनों प्रिज्म से केवल असाधारण किरण बाहर निकलती है। यदि दूसरा प्रिज्म P2 क्रमशः घुमाया जाता है तो असाधारण किरण की तीव्रता मेलस के नियम के अनुसार घटती है और जब दोनों प्रिज्म परस्पर अनुप्रस्थ होते हैं, अर्थात जब वे इस चित्र के अनुसार इस तरह से हैं, चित्र के अनुसार परस्पर अभिलंब होते हैं, तो दूसरे प्रिज्म P2 से बाहर कोई भी प्रकाश नहीं निकलेगा। इसके अंदर यहाँ से कोई भी हमें प्रकाश जगह पर प्राप्त नहीं होगा। इसका अर्थ है कि P1 में से प्रकाश रेखा ध्रुवित होता है और जब ध्रुवित असाधारण किरण इस स्थिति में P2 में प्रवेश करती है तो साधारण किरण के समान कार्य करती है और कनाडा बालसम परत पर पूर्ण आंतरिक परावर्तित हो जाती है और इस प्रकार P2 से कोई भी प्रकाश बाहर नहीं निकलता। इसलिए प्रिज्म P1 रेखा ध्रुवित प्रकाश उत्पन्न करता है और प्रिज्म P2 उसका परीक्षण करता है। फलतः हम कह सकते हैं कि P1 तथा P2 क्रमशः ध्रुवक और विश्लेषक का कार्य करते हैं। आज के लिए इतना ही। इसके बाद अपन नेक्स्ट टर्न पे लेंगे।